नमस्कार, JammuKashmir में चुनाव प्रचार पूरे जोरों पर है। अगर आप विधानसभा चुनावों के प्रचार को, इसकी खबरों को करीब से फॉलो कर रहे हो तो आपके मन में एक सवाल जरूर आया होगा कि क्या इस बार बीजेपी अपनी सरकार बना पाएगी? क्या इस बार बीजेपी का सीएम JammuKashmir में वो बनवा पाएगी? ये एक बड़ा सवाल है, ये हर किसी के मन में जरूर आया होगा। बहरहाल आज के इस वीडियो में हम इसी संभावना पर चर्चा करेंगे। फिलहाल जो ऑप्टिक्स, जो राजनीति JammuKashmir की दिखाई दे रही है, उसमें सीधे सीधे स्पष्ट एक चीज नजर आती है कि इस बार JammuKashmir के विधानसभा चुनाव में बीजेपी का सीधा मुकाबला नेशनल कॉन्फ्रेंस अलायंस के साथ है। नेशनल कॉन्फ्रेंस की अलायंस पार्टी है कांग्रेस, यानी मुकाबला BJP versus national conference plus Congress के साथ है। अब ऐसी स्थिति में दो सिनेरियो यहां पर स्पष्ट नजर आते हैं। पहला सिनेरियो कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस मिलके 40 से ज्यादा सीटें जीते और सत्ता में नेशनल कॉन्फ्रेंस वापस लौटे। लेकिन जितनी संभावना नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीएम बनने की है, सत्ता में वापस लौटने की है, उतनी ही संभावना यानी बराबर संभावना बीजेपी के भी सरकार बनाने की है। कैसे, मैं आपको बताता हूं। JammuKashmir में कुल 90 सीटें हैं, 47 कश्मीर संभाग में, 43 जम्मू संभाग में, और बहुमत के लिए चाहिए 46 सीटें। अब जो इस बार डिलिमिटेशन हुआ है उसमें 6 सीटें जम्मू की बढ़ी है, एक सीट कश्मीर की बढ़ी है। नया डिलिमिटेशन हुआ है, सीटों का परिसीमन हुआ है। फिलहाल अब जो सीटों की संरचना बनती है वो करीब करीब एक क्लीन स्लेट की तरह है, यानी ये वो मौका है जहां पर कोई भी पार्टी अपना नया इतिहास लिख सकती है, नए चुनावी समीकरण बने हैं, नए वोटर्स जुड़े हैं और कुछ वोटर्स दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी में चले गए। लिहाजा ये एक वो सबसे आदर्श स्थिति है जिसमें कोई भी पार्टी जो है अपना शानदार प्रदर्शन कर सकती है, यानी एक तरह की क्लीन स्लेट है जिस पर नए रिकॉर्ड लिखे जा सकते हैं, स्थापित किए जा सकते हैं। और जो नया परिसीमन हुआ है, अगर उनके आंकड़ों को देखें तो करीब करीब 35 से 37 सीटें ऐसी हैं जहां पर बीजेपी के जीतने की संभावना बनी हुई है। 35 से 37 सीटें, यानी इनमें ये वो सीटें हैं जो कि जम्मू संभाग की है। अब इन्हीं सीटों पर बीजेपी की नजर है। अगर हम लोकसभा चुनाव के नतीजों को देखें और उसका कॉन्स्टिट्यूएंसी, विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज अगर हम परिणाम को देखें तो कुल बीजेपी ने 29 सीटों पर 29 सीटों पर बहुमत हासिल किया था।
और आज जो परिश्रम के बाद जो स्थिति मैं बता रहा हूं उसमें स्थिति यह बनती है कि बीजेपी अगर शानदार प्रदर्शन करे, अगर कोई भी गलती ना करे तो 35 से 37 सीटें आसानी से जीत सकती है। अब 35 से 37 सीटें अगर वो जीतती है तो फिर भी बहुमत के करीब नहीं है, क्योंकि बहुमत के लिए चाहिए 46 सीट। तो समझिए कि अगर 35 या 36 सीट बीजेपी जीतती है तो उसको अभी भी 10 सीटें चाहिए। तो 10 सीटें कौन हो सकती है? तो ऐसी स्थिति में अगर बीजेपी इतना शानदार प्रदर्शन करती है तो एक स्थिति यह भी बनती है कि कश्मीर संभाग में जो फिलहाल स्थिति नजर आती है उसमें अधिकतर बहुतायत की संख्या में निर्दलियों के जीतने की, छोटे मोटे दलों के जीतने की संभावना भी उतनी ही दिखाई दे रही है जितने की नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस या फिर पीडीपी के जीतने की। वो कैसे है वो मैं आपको बताता हूं। एक तरफ जैसे मैंने जम्मू संभाग के बताया कि बीजेपी, हालांकि 2014-15 के चुनाव में बीजेपी ने अब तक का जो सबसे अच्छा प्रदर्शन किया था वो 25 सीटों का था, और फिर उसके बाद आर्टिकल 370 हटा, उसके बाद बहुत कुछ बदला। लेकिन जो ताजा ताजा, जैसे मैंने कहा कि लोकसभा चुनाव हुए थे, अगर कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज उनका रिजल्ट देखें तो उसमें 29 सीटें में बहुमत बीजेपी ने हासिल किया था। ये बताता है कि ये बीजेपी अपना आधार को वो कम, वो, वो आधार कम नहीं हुआ बल्कि बढ़ा ही है, उसको मेंटेन करना है। और चूंकि अब चुनावी मुद्दे लोकल है, कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज फाइट होगी, ऐसा नहीं है कि स्टेट में हर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में अलग तरीके की फाइट होगी, उसको अगर सही तरीके से डील कर पाती है तो 35 से 37 सीटें बीजेपी जीतने की संभावना एक जबरदस्त तरीके से बनी हुई। अब बात करते हैं वो 10 निर्दलीय कौन हो सकते हैं, उसकी वजह क्या है, कैसे वो जीत सकते हैं। तो उसके कुछ साइन फिलहाल आपको नजर आने लगेंगे। पहला कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का जो गठबंधन इतना मजबूत दिखाई दे रहा था कि वो सरकार बना पाएगा, वो कहीं ना कहीं दरकता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी जो संभावना सबसे मजबूत दिखाई दे रही थी वो धीरे-धीरे उसकी असलियत खुलकर सामने आने लगी है। और पिछले 2-3 दिनों में कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो गठबंधन है उसके अंदर कितनी दरार है वो खुलकर सामने आने लगी है। इसमें कई अलग-अलग बयान है कांग्रेस पार्टी के भी बड़े बड़े नेताओं के और नेशनल कॉन्फ्रेंस के बड़े नेताओं के भी बड़े बयान है जो खुलकर एक दूसरे का विरोध कर रहे हैं। एक बड़ा बयान कांग्रेस के former president, state president Vikar Rasool Wani का आया है, जिसने खुलेआम अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी बानीहाल में, जहां से वो चुनाव लड़ रहे हैं, वहां पर खुल के उन्होंने विरोध जताया है और उन्होंने कहा है कि पिछले 70 सालों में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने किया ही क्या है। पिछले 70 सालों में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने सिर्फ लोगों का खून चूसा है, एक भी सतून दिखाए, यानी जो कोई एक ऐसा साइन बोर्ड दिखाए जिसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस के कानों, जो, आ, उसके आ, कामों को देखा जा सके। और लिहाजा उमर अब्दुल्ला और अब्दुल्ला परिवार को यहाँ पर स्पष्ट तौर पर इतने बड़े नेता हैं कांग्रेस के, पूर्व अध्यक्ष हैं, हाल ही में वो JammuKashmir के कांग्रेस के अध्यक्ष हुआ करते थे, वो सीधे सीधे चुनौती दे रहे हैं और वो एक्सपोज कर रहे हैं कि सत्तर सालों में सिर्फ और सिर्फ नेशनल कॉन्फ्रेंस ने खून चूसा है लोगों का, काम करना दूर की बात है। ये अपने आप में बड़ी बात है कि कांग्रेस का इतना बड़ा नेता नेशनल कॉन्फ्रेंस के खिलाफ खुलेआम ऐसे बयान दे रहा है, जबकि दोनों साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। अब ये अंदर खाने में तो ये राजनीति चल रही थी, लेकिन अब धीरे धीरे ये सार्वजनिक मंच पर ये बयानबाजी हो रही है। इसके जवाब में उमर अब्दुल्ला ने भी बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि देखिए कि कैसे कांग्रेस के नेता इतना आ, इतने बड़े बड़े बयान दे रहे हैं, वो तब क्यों नहीं बोले जब वो लोकसभा चुनाव में उनका समर्थन कर रहे थे, तब क्यों उन्होंने उन्होंने अब्दुल्ला हम पे हमला नहीं किया। यानी ये जो बयानबाजी है वो सीधे सीधे अंदर खाने नहीं हो रहे हैं, खुलकर मंचों पर सार्वजनिक स्तर पर एक दूसरे के खिलाफ बोला जा रहा है। ये है नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के गठबंधन का सच। एक और सांसद जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के हैं मियां अल्ताफ, जो कि साउथ कश्मीर यानी अनंतनाग की सीट से जीते हैं, उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में वो एक तरह से छिपके शूट किया गया है जो कि इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें वो अपने कार्यकर्ता को कह रहे हैं कि कांग्रेस के साथ अलायंस करके एनसी ने अपने आप को ही नुकसान पहुंचाया है और अपने पार्टी को 20 साल पीछे धकेल दिया है। और उसने यहां तक कहा कि मैं कांग्रेस के लिए, मैं उस गठबंधन में जिम्मेदार नहीं हूं और ना ही मैं प्रचार कर रहा हूं, मैं अपने कामों में मसरूफ हूं, मैं उसमें प्रचार क्यों करूं, अगर किसी को बुरा लगना है तो वो लगे, और लेकिन पहले से ही मेरे से नाराज है नेशनल कॉन्फ्रेंस यानी अब्दुल्ला परिवार, तो लेकिन वो सीधे सीधे अपने कार्यकर्ताओं को कह रहे हैं कि वो ये कांग्रेस के साथ जो गठबंधन है वो पूरी तरह से खतरनाक है, नुकसान पहुंचाने वाला है। तो ये है कॉन्फ्रेंस, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के गठबंधन का सच। क्या आपको लगता है कि इस तरह की खबरों के बीच ये गठबंधन सत्ता के करीब पहुंच पाएगा? मुझे नहीं लगता। बहरहाल ये एक साइन है। इसके अलावा दूसरा बड़ा जो साइन है वो ये है कि दो पार्टियां हैं जिन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी दोनों के ही नींदें उड़ा दी। पहली है इंजीनियर रशीद। इंजीनियर रशीद जिसने हाल ही में लोकसभा चुनाव में आ, जो नॉर्थ कश्मीर की सीट है लोकसभा सीट, उससे दो लाख से ज्यादा सीटों वोटों से आ, आ, उमर अब्दुल्ला को हराया था। उसकी जो पार्टी है अवामी इत्तेहाद पार्टी, उसने कश्मीर घाटी में कम से कम 35 सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं और ये उम्मीदवार ना सिर्फ उतारे हैं बल्कि जिस तरीके से उसकी पार्टी को जो चुनाव प्रचार हो रहा है उसमें समर्थन मिल रहा है, उससे कहीं ना कहीं नींदें उड़ चुकी हैं अब्दुल्ला परिवार की भी और महबूबा मुफ्ती की भी। और वो लगातार इंजीनियर रशीद जो कि जेल में है इस वक्त, अपने कट्टरपंथी, अपने अलगाववादी बयानबाजी के लिए वो कुख्यात रहे हैं, उनकी नींदें, लेकिन उसने उसकी जो राजनीति है उसने कहीं ना कहीं नींद उड़ा दी है नेशनल कॉन्फ्रेंस भी, और उसने साबित कर दिया है कि वो जेल में रहते हुए भी इन परिवारवादी पार्टियों को बेहद नुकसान पहुंचा सकते। यही वजह है कि ना सिर्फ उमर अब्दुल्ला बल्कि अब जो महबूबा मुफ्ती है वो भी खुलकर इंजीनियर रशीद और उनकी पार्टी के उम्मीदवारों के खिलाफ खुलकर बयानबाजी करने लगी है। अभी महबूबा मुफ्ती तो हाल फिलहाल तक इंजीनियर रशीद की तारीफ कर रही थी और लोग कह रही थी उनको जेल से बाहर निकाला जाना चाहिए, लेकिन हाल ही में उसने दो दिन पहले एक बयान जारी किया है जिसमें उसने कहा है कि इंजीनियर रशीद के पास इतने वसाइल कहां से आए कि वो चुनाव लड़ रहे हैं। वो सीधे सीधे इंजीनियर रशीद पर सवाल खड़े कर रही है और वो कह रहे हैं कि वो लोगों को खबरदार करना चाहती हैं कि कश्मीर के लोगों को बिलाशक ये समझ आ जाना चाहिए कि पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस ये तीन ही पार्टी हैं जो कश्मीर में उनके हक के लिए लड़ रही हैं। और चुनाव मैदान में बाकी जो है खास तौर पर इंजीनियर रशीद की आ, आ, पार्टी, वो उनकी बैकिंग कोई और कर रहा है। ये कौन कह रहा है? ये महबूबा मुफ्ती कह रही है, जो कि अब तक इंजीनियर रशीद की तारीफ कर रही थी। वजह वजह यह है कि इंजीनियर रशीद ने कश्मीर में 35 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। ज्यादातर कश्मीर में है, इक्का दुक्का सीट ऐसी है जो कि जम्मू संभाग में है। कुल 35 सीटों पर जो उम्मीदवार उतारे हैं उससे दोनों ही परिवार बेहद घबराए हुए हैं। यानी और जो लंगेट सीट है, लंगेट सीट पर इंजीनियर रशीद ने अपने भाई को उतारा है। तो एक बड़ा असर यहां पर देखा जा रहा है JammuKashmir की राजनीति में, उसका कारण है इंजीनियर रशीद की पार्टी। एक और दूसरा बड़ा कारण है जिससे दोनों ही परिवार की नींद उड़ी हुई है, वो है जमात। जमात इस्लामी JammuKashmir एक आतंकी संगठन के तौर पर फिलहाल प्रतिबंधित है, लेकिन उसके समर्थक जो वो इस बार चुनाव मैदान में है, उनकी अगर भाषा देखें तो वो भी बेहद चौंकाने वाली है। जमात के उम्मीदवारों की अगर भाषा देखें तो वो भी बेहद चौंकाने वाली है। करीब एक दर्जन सीट है जमात इस्लामी के समर्थक या इंडिपेंडेंट उम्मीदवार के तौर पर चुनाव मैदान में है, लेकिन आर्टिकल 370 के कहीं ना कहीं समर्थन में यहाँ पर हटने के बाद जो बदलाव आए हैं, उसमें एक बड़ा बदलाव यह भी है कि जमात इस्लामी के लोग कह रहे हैं कि भाई Jammu Kashmir में एक बड़ा बदलाव आया है। इस बार जो ऐसा लग रहा है कि चुनावी धांधली होना खत्म हो गया है, लिहाजा अठारह में जब जमात के लोग चुनाव मैदान में उतरे थे और उसमें इसलिए वो धांधली की वजह, धांधली ही वो वजह थी जिसकी वजह से Jammu Kashmir में कब्रिस्तान बने, धांधली ही वो वजह थी जो उसमें कश्मीर बिरादरी के लोग हमसे दूर हुए, और जो धांधली थी वो ही वो वजह है जिसकी वजह से Jammu Kashmir में ये सब, इतना सब कुछ हुआ। अब वो माहौल कायम हो गया है जो कि पिछले पार्लियामेंट इलेक्शन ने साबित कर दिया है कि Jammu Kashmir में अब फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो रहे हैं। लिहाजा इस चीज ने हमारे हौसले बढ़ा दिए हैं और हम जमहूरियत में आ गए हैं। ये कौन कह रहा है? ये कुलगांव से जो जमात इस्लामी के जो समर्थित शायर अहमद रेशी उम्मीदवार है, वो कह रहे हैं, जिसने कुलगांव में एक बड़ी रैली की है बुगाम में, और रैली का साइज वाकई बड़ा था और वो उससे निश्चित तौर पर पीडीपी के भी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के दोनों के ही होश उड़े हुए हैं। जमात का एक और चेहरा है सर्जन बरकती। सर्जन बरकती भी एक आतंकी और अलगाववाद का चेहरा रहा है, लेकिन उसका भी एक बड़ा हृदय परिवर्तन हुआ है। उसने भी गांदरबल से उमर अब्दुल्ला के खिलाफ चुनाव पर्चा भरा है और तब से जब से पर्चा भरा है तब से उमर अब्दुल्ला इतने घबराए हुए हैं कि उसने तुरंत एक और पा, एक और पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी से बड़गांव से पर्चा भरा है कि भाई इधर हारे तो उधर जीत जाएंगे। ये स्थिति उमर अब्दुल्ला की है। अब बताइए, अगर दो बड़ी पार्टियों की, कश्मीरी केंद्रित पार्टियों की अगर स्थिति ऐसी हो तो सत्ता तक पहुंचना तो दूर, वो अपना अस्तित्व ही बचा ले, ये उनके लिए बड़ी चीज दिखाई दे रही है। यानी कश्मीर संभाग में जो स्थिति है वो बेहद यहां पर मल्टी लेयर्ड स्थिति दिखाई दे रही है कि कोई भी पार्टी ऐसी नहीं है जो कि मजबूती से खड़ी होती दिखाई दे रही है। नेशनल कॉन्फ्रेंस है जरूर, लेकिन उसके सामने जैसे मैंने यहाँ कहा कि बड़ी चुनौतियां हैं और ऐसी स्थिति में ना सिर्फ ये दो पार्टियां हैं बल्कि अगर पीपल्स कॉन्फ्रेंस को देखें तो तीन से चार सीटों पर नॉर्थ कश्मीर में उनका भी बारामूला क्षेत्र में और इधर जो कुपवाड़ा क्षेत्र है यहाँ की दो तीन सीटों पर उनका भी जबरदस्त समर्थन उनको मिलता है, वो भी दो तीन सीटों पर जीतने की स्थिति में हो सकते हैं। इसके अलावा निर्दलीय उम्मीदवार कई हैं, जिसमें एक नाम श्रीनगर के मेयर जुनैद मट्टू का है, वो भी इंडिपेंडेंट है। इसके अलावा जो डिप्टी मेयर रहे हैं शेख इमरान, वो भी इंडिपेंडेंट उतरे हुए हैं। ऐसे कई बड़े नाम हैं जो कि इंडिपेंडेंट खड़े हुए हैं। यानी ऐसी स्थिति बनती दिखाई दे रही है कि Jammu Kashmir में आ, के कश्मीर संभाग में जो सैतालीस सीटें हैं उनमें से 15 से 18 सीटों पर निर्दलीय या फिर छोटे दल जीतने की संभावना बनी हुई है। और अगर ऐसी स्थिति बनती है और सरकार बनने की संभावना बनती है और बीजेपी अगर 35-36 सीटों पर वो सीटें जीत लेती है अपना बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए, तो कोई बड़ी बात नहीं है कि इस बार बीजेपी का सीएम JammuKashmir में बनने जा रहा है। लेकिन ये चुनावी संभावना है, अभी बीजेपी को बहुत कुछ करना है। हालांकि बीजेपी ने जो 25 सूत्रों का संकल्प जारी किया है उसमें बहुत कुछ है जो कि हर एक तबके को, हर एक क्षेत्र का ध्यान रखा गया है। विकास की बात हो, चाहे वो दूर दराज के क्षेत्र को छात्रों को लैपटॉप या फिर टैबलेट देने की बात हो, या फिर वृद्ध वृद्धों को पेंशन देने की बात हो, या फिर जो किसान हैं उनकी बिजली के जो बिजली बिल है उसको आधा करने की बात हो, अलग-अलग क्षेत्र में विकास, छोटे-छोटे उद्योगों को खड़ा करने की बात हो, टूरिज्म को बढ़ाने की बात हो, नौकरियों की बात हो, हर एक क्षेत्र में इन संकल्पों ने ये एक संभावना बढ़ा दी है कि बीजेपी इस बार बेहतर प्रदर्शन कर सकती है। तो ये सिनेरियो बनता है, सिनेरियो कि बीजेपी 35 से 36 सीट लाए और कश्मीर में जो संभावना सबसे ज्यादा दिखाई दे रही है कि 15 से 18 ऐसी सीटों पर निर्दलीय या फिर जो छोटी पार्टियां हैं वो जीत कर आए और दोनों मिलकर बीजेपी के समर्थन से सरकार बनाएं। तो ये एक स्थिति यहां पर आसान बनती हुई दिखाई दे रही है। देखना निश्चित तौर पर दिलचस्प होगा कि आज आगे राजनीति किस करवट रंग बदलती है और 8 अक्टूबर को नतीजे आते हैं उसमें क्या स्थिति बनती है। बहरहाल सिनेरियो मैंने आपको समझा दिया, रिजल्ट 8 अक्टूबर का आएगा, देखते हैं क्या होता है। नमस्कार, जय हिंद।